अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ kaddu ki sabzi बनाने की रेसिपी। ये तकरीबन पौना किलो कद्दू है, इसको छोटे छोटे टुकड़े इसके काट लेंगे। इसमें चार मीडियम साइज़ के प्याज डालेंगे और तीन हरी मिर्ची। हरी मिर्ची जो थी मेरी वो ज़्यादा तीखी नहीं थी, इसलिए मैंने तीन ली थी। एक फ्राई पैन में तेल गरम कर लेंगे। तेल जब अच्छे से गर्म हो जाएगा तो उसमें हम ये कटी हुई प्याज और ये मिर्ची डाल देंगे और इसको जो है अच्छे से जो है प्याज को नरम होने तक का पकाएंगे। तो इसको जो है बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, दो तीन मिनट पका लीजिए। उसके बाद इसमें हस्ब ज़रूरत नमक डाल दीजिए और नमक डालने के बाद इसको हम चम्मच से अच्छे से हिला लेंगे और इसके बाद इसमें जो है कद्दू की जो हमने काट के रखे हुए थे वो कद्दू इसके अंदर ऐड कर देंगे। कद्दू जो है उस ऐसे डायरेक्ट जब खोल के पकाएंगे आप तो जल्दी से गलेगा नहीं, इसके लिए हम इसका ढक्कन ढक के पकाएंगे ताकि जो है ये जल्दी से पक जाए। आप जब भी ढक के पकाते हैं तो ध्यान रखिए बीच में दो दो तीन तीन मिनट पे ना इसको चेक करते रहिए। चम्मच से उसको हिला लीजिए ताकि जो है वो जलने ना लगे नीचे की जानिब से। अब इसमें मैं एवरेस्ट का सब्ज़ी मसाला ऐड कर रही हूँ, आप और भी कोई ब्रांड का इसके अंदर ऐड कर सकते हैं। सब्ज़ी मसाला डालने से इसका जो फ्लेवर है वो थोड़ा सब्ज़ी का और भी एनहांस हो जाता है और सब्ज़ी थोड़ा खाने में और मज़ेदार बन जाती है। अब इसको मैंने फिर से ढक के पकाई थी क्योंकि ये ज़्यादा कद्दू था, इसके लिए इसको तकरीबन गलने में पंद्रह मिनट लग गए थे। देखिए अच्छे से गल गया है। अब इस पर हम बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे, इससे खुशबू आती है और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फ्लेम बंद कर देंगे। सब्ज़ी रेडी हो गई है। रोटी से खाइए, दाल चावल से खाइए। वीडियो पसंद आई है तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगली वीडियो में फिर मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़।